जय हिंद फ्रेंड्स। तो आज हम लोग कवर करेंगे जो भी आज का इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है उसको हम लोग आ, कवर करेंगे। और जो भी हमारे चैनल पर नए हैं इसको प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और कोई भी एस बी आई पी ओ का अगर इंटरव्यू दे रहा हो तो मॉक इंटरव्यू फ्री है, मैं इंटरव्यू ले रहा हूँ, तो आपको आ, अगर इंटरव्यू में अगर आप पार्टिसिपेट करें तो प्लीज़ मुझसे कांटेक्ट करें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन लेते हैं। Which union ministry is associated with serious fraud investigation office which has recently been in news? तो अभी जो है सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन ऑफिस जो है न्यूज़ में था, तो ये कौन से मिनिस्ट्री से बिलोंग करता है? तो ये बिलोंग करता है मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर से बिलोंग करता है। ये न्यूज़ में क्यों था ये? तो अभी जो है इसका कंप्लेंट पिटीशन सुप्रीम कोर्ट के द्वारा डिसमिस कर दिया गया था, इसीलिए ये न्यूज़ में था। ये इसकी स्थापना जो है आ, जुलाई 2015 में की गई थी। ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। आ, किसके अंदर बनाया गया ये? ये कंपनी एक्ट 2013 के अंदर इसको बनाया गया है। ये इन्वेस्टिगेट करता है जो वाइट कॉलर क्राइम्स हैं और जो कॉम्प्लेक्स केसेस हैं आ, उसको ये हैंडल करता है। तो ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये न्यूज़ में था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। Who is the author of Tamil novel Naan Thaan Aurangzeb, जिसको इंग्लिश में कहते हैं कन्वर्जेस कन्वर्सेशन विथ औरंगजेब। तो ये इसके जो राइटर हैं ये हैं चारू निवेदिता और इसको तमिल राइटर हैं ये, और इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है नंदिनी कृष्णन ने, नंदिनी कृष्णन ने। तो ये औरंगजेब की कहानी है और जो मुग़ल एम्परर था और काफ़ी इसको कम टुडेज कॉन्टेक्स्ट में इन्होंने कंपेयर किया है इस नॉवेल में, तो इसको आप पढ़ सकते हैं। यही है जिनकी मैं बात कर रहा था, नन-, आ, Charu Nivedita. Which country has recently signed an agreement with United States to purchase Tomahawk missile? तो अभी टोमाहॉक मिसाइल जो है आ, उसको खरीदने के लिए यूनाइटेड स्टेट के साथ कौन सी कंट्री ने अभी डील किया है? तो इसका आंसर होगा जापान। ये जो है वह मिसाइल जो है वह लॉन्ग रेंज क्रूज मिसाइल है। ये कौन सा, किस टाइप का मिसाइल है? ये लॉन्ग रेंज क्रूज मिसाइल है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। आपका अभी बात आई है जापान की, तो जापान को हम लोग मैप में देखते हैं। जापान में भी अर्थक्वेक भी आया था इस रीजन में, आपको याद रखना है। ये जो है आ, चार द्वीपों से, आइलैंड से मिलकर बना हुआ कंट्री है। कौन कौन सा द्वीप है ये? क्यूशू, शिकोकू, होन्शू एंड होकाइडो, ये चार जो हैं। आपको कभी-कभी आता है कि आपको अरेंज करने के लिए साउथ से नॉर्थ की तरफ इन चारों को, तो ये भी आपको याद रखना है। इसमें सबसे बड़ा जो है होन्शू है। इस, इसी द्वीप में यहाँ की राजधानी पड़ता है टोक्यो। इधर जो है वह नॉर्थ पैसिफिक ओशियन है, इधर सी ऑफ जापान है, इस ठीक है, इधर जो है वह रसिया और नॉर्थ कोरिया से इसका बॉर्डर टच करता है, नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया से।
Recently which state launch the my school my pride campaign for education transformation? तो कौन सा स्टेट जो है my school my pride campaign अभी लॉन्च किया है? तो ये हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा जो है वहाँ पे लॉन्च किया गया है to improve education in government schools and support the student growth. तो गवर्नमेंट स्कूल्स को इम्प्रूव करने के लिए uh, इस, इस प्रोग्राम को लॉन्च किया गया है। ये जो है कंपेन जो है वहाँ पे एक कंपेन चल रहा था अपना विद्यालय, अपना विद्यालय, उसी के अंदर इसको कंपेन को लॉन्च किया गया है गवर्नमेंट स्कूल को इम्प्रूव करने के लिए। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो 2020 बना है उसका भी मोटो है कि गवर्नमेंट स्कूल्स को इम्प्रूव करने के लिए, वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर और वहाँ के एजुकेशन, एजुकेशन पैटर्न को इम्प्रूव करने के लिए ये इसका गोल है। तो इसमें ये जो इनिशिएटिव है कहीं ना कहीं मदद करेगा। यह है हिमाचल प्रदेश का मैप। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट वैली हम लोग देख लेते हैं और रिवर देख लेते हैं। तो जो एग्जाम्स में पूछता है, जैसे में स्पीति वैली यहाँ पे है, लाहौत वैली है यहाँ पे, ये भी पूछता है। चिनाब रिवर यहाँ से निकलता है, ये आपको ध्यान रखना है। पोंग रिजर्वेयर है यहाँ पे, स्पीति रिवर है यहाँ पे, जैसे स्पीति वैली है वहीं से निकलते हैं स्पीति रिवर। और महासू वैली है यहाँ पे, बासपा वैली है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट वैली है जो आपको याद रखना है। इसका बॉर्डर जो है वह चाइना से टच करता है। सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी अभी रिसेंटली न्यूज़ में था। तो ये कौन सा स्टेट में ये लोकेटेड है? ये लोकेटेड है आपका हरियाणा। हरियाणा का कौन सा जगह है ये? गुरुग्राम। गुरुग्राम में ये स्थित है। गुरुग्राम में एक और इम्पॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन का हेडक्वार्टर है इंटरनेशनल सोलर अलायंस, जो इंडिया और फ्रांस के सहयोग से जो ये इनिशिएटिव शुरू किया गया था। आ, पेरिस एग्रीमेंट जो हुआ था क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड 2015 में, उसी के समय जो है ये इनिशिएटिव इंडिया और फ्रांस के द्वारा शुरू किया गया था। इसमें सोलर एनर्जी को प्रमोट करने के लिए यहाँ इस इंस्टीट्यूशन की स्थापना की गई थी, इंटरनेशनल सोलर अलायंस। तो इंडियन गवर्नमेंट जो है नेचर टूरिज्म को प्रमोट कर रही है। तो उसी के अंदर जितने भी रामसार साइट हैं, 16 रामसार साइट्स को चुना गया है। उसमें जो है एक जैसे आपका आ, सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी हो गया, चिल्का लेक का आपने नाम सुना होगा। चिल्का लेक जो कहाँ पे है, चिल्का लेक, चिल्का लेक है आपका उड़ीसा में, बे ऑफ बंगाल। तो आ, इसलिए ये भी एक इसमें इंक्लूड है। तो नेचर टूरिज्म, जितने भी नेचुरल प्लेसेस हैं उस वहाँ पे टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए, जैसे नेशनल पार्क हो गया, रामसार साइट्स हो गया जितने, तो ये चीज़ों को प्रमोट करने के लिए ये इनिशिएटिव लिया गया है इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। What is the primary objective of strategic intervention for green hydrogen transition programme? तो साइट प्रोग्राम जो अभी शुरू किया गया उसका प्राइम ऑब्जेक्टिव क्या है? इसका प्राइम ऑब्जेक्टिव है ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन। ये जो प्रोग्राम है ये कंपोनेंट है ग्रीन हाइड्रोजन मिशन जो शुरू हुआ है, आ, उसी का ये प्रोग्राम है। इसके अंदर जो है ग्रीन हाइड्रोजन मिशन जो है उसके अंदर जो हमारा टारगेट रखा गया है कि 5 मीट्रिक टन एनुअली जो है वह ग्रीन हाइड्रोजन का प्रोडक्शन किया जाएगा। बाई 2000 टारगेट कब, कब का है? 2030 का ये टारगेट रखा गया है। और इसके अंदर जो है एट लाख जॉब, 8 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया जाएगा और ये लगभग 6 लाख जॉब्स क्रिएट करेंगे। और इसके लिए आउटले जो रखा गया है, दिया गया था बजट 19,744 करोड़, 19,744 करोड़ जो है इसके लिए बजट एलोकेट किया गया था ग्रीन हाइड्रोजन मिशन के लिए। तो ये इंपॉर्टेंट है कहीं ना कहीं फॉसिल फ्यूल को कम करने के लिए, इससे प्रोड-, इससे जो है वह कार्बन एमिशन भी कम होगा और ग्रीन हाइड्रोजन प्रमोट किया जाएगा। तो ये एक अच्छा इनिशिएटिव है और ये आपको एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। What is the IUCN status of great Indian bustard? Recently अभी न्यूज़ में था। तो ये एक पक्षी है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ये इसको रखा गया है क्रिटिकली एंडेंजर्ड में। अभी जो है आ, सुप-, सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट ने इसके लिए बोला है कि, आ, इन, इन, इनको सेव करने के लिए, जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड हैं, इनको, इस पक्षी को सेव करने के लिए कुछ, आ, रणनीति, स्ट्रेटजी बनाइए, प्रोग्राम बनाइए। तो इसीलिए ये न्यूज़ में था। ये जो है राजस्थान के एरिया में ये पाया जाता है सबसे ज़्यादा, राजस्थान के एरिया में। कुछ दिन पहले जो है वह, आ, काफ़ी, आ, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, आ, मर भी गए थे, तो इसलिए भी ये न्यूज़ में था। ये जहाँ भी, जहाँ पे ड्राई ग्रासलैंड पाया जाता है और, आ, डेजर्ट एरिया में ये पक्षी पाया जाता है। तो ये हमारा राजस्थान गुजरात एरिया में ये पाया जाता है। ये Bureau of Police Research and Development that was recently in news comes under which ministry? तो Bureau of Police Research and Development, आ, जो इंस्टीट्यूट है ये जो आता है ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर आता है। ये किसके अंदर आता है? मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर आता है। ये भी न्यूज़ में इसलिए था कि बीपीआरडी ने अभी वार्निंग इशू किया है व्हाट्सअप स्कैम। व्हाट्सअप जो, आ, आप लोग चलाते हैं, व्हाट्सअप जो ऐप है उस पे जो आप चलाते हैं तो उस पे काफ़ी स्कैम्स किए जा रहे हैं, फाइनेंशियल स्कीम स्कैम किए जा रहे हैं और साइबर क्राइम्स अभी, आ, भी ये इस पे हो रहे हैं, तो इसलिए ये न्यूज़ में था। इसकी स्थापना जो कब हुई है? इसकी स्थापना जो है 1970 में की गई है। मॉडर्नाइजेशन ऑफ, इसका मोटिव क्या है, गोल क्या है? Modernisation of police forces, science and technology का डेवलपमेंट करना, उस पर रिसर्च करना और, आ, पुलिस रिफॉर्म्स में इसका टेक्नोलॉजी का इन्वॉल्वमेंट करना, तो ये इसका एम है।
नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Which one of the following is the highest point of Aravalli range? तो अरावली रेंज का हाईएस्ट पॉइंट क्या है? गुरु शिखर। गुरु शिखर जो है वह अरावली रेंज का आ, आ, जो है वह हाईएस्ट पॉइंट है। ये, ये कहाँ पे है? ये राजस्थान, राजस्थान में मेजर जो है अरावली रेंज है। ये, ये जो अरावली जो पर्वत है ये ओल्ड फोल्ड माउंटेन है। कौन, किस टाइप का माउंटेन है? Old fold mountain. ये बीपीएससी में पूछा जा, पूछ चुका है और यूपीपीसीएस में ये क्वेश्चन कई बार आया है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी डिक्लेयर किया है कि जो, आ, माइनिंग चल रहा है इस एरिया में, अरावली एरिया में, जो कि एनवायरमेंटल सेंसिटिव है, तो वहाँ पे ये इसको रोक सकती है, तो इसलिए ये न्यूज़ में था, तो इसलिए आपको याद रखना है। जैसे अब बात है राजस्थान की, तो राजस्थान का भी नए चीफ मिनिस्टर बने, कौन, क्या नाम उनका? भजनलाल शर्मा। देखिए मैप में देखिए, यहाँ से इसका पाकिस्तान से इसका बॉर्डर टच करता है। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट टाइगर रिजर्व है, जैसे सरिस्का टाइगर रिजर्व है, सरिस्का टाइगर रिजर्व है। यहाँ पे जो है आपका, आ, केवला देव, केवला देव नेशनल पार्क है। कहाँ पे ये? ये यहाँ पे भरतपुर, यहाँ देखिए मैप में देखिए भरतपुर में है यहाँ पे। तो ये सारे इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है। और गुरु शिखर पर्वत जो मैंने आपको बताया उसका लगभग हाइट जो है 5650 फीट है लगभग, ठीक है। तो ये भी आप याद, याद रख सकते हैं, खासकर जो राजस्थान के रिलेटेड जो भी एग्जाम्स हैं उसमें ये पूछा जा सकता है। तो आज का करंट अफेयर दोस्तों यहीं पे समाप्त होता है। हम लोग फिर कल मिलेंगे और जो भी, आ, आपका क्वेरी हो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं डायरेक्टली आपको रिप्लाई करूँगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए, thank you.